नमस्कार, MCQS से समंदित आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। देखते हैं कि आज MCQS के अंतरगत कौन-कौन से महत्रपूर्ण प्रशन है। पहला प्रशन। सिविल सेवाद दिवस के आयजिन की सुरुवात कब से की गए। इसका सही जवाब है ऑप्शन C, 2006 इसवे। भारत सरकार हर साल 21 अप्रेल को सिविल सेवाद दिवस के रूप में मनाती है। इस तरह का पहला समारो 21 अप्रेल 2006 को विज्ञान भवन में आयुजित किया गया था। या सिविल सेवकों के लिए खुद को नागरिकों के लिए समर्पित करने और साजनिक सेवा और कारे में उत्कृष्टा के लिए अपनी परतिबधता को नविनिकृत करने का एक अफसर है। इस तारीक को चुने जाने का कारण यह है कि 21 अप्रेल 1947 को सरदार बल्लभाई पटेल ने मेटकॉफ हाउस में स्वतंद्र भारत में सिविल सेवकों के पहले बैच को संबोधित किया था। इसी दिन राश्ट्री राजधानी में सिविल सेवकों की उद्कृष्टता के लिए उन्हें भारत के प्रधान मंतरी द्वारा प्रस्कृट भी किया जाता है। बढ़ते हैं दूसरे प्रशन की ओर। प्रयाग पहल क्या है। उप्सन से ए शहरी और ग्रामीन छेत्रों में चिनहित नालों की सफाई के लिए समग्र रणनी थी। उप्सन बी प्रयाग में सांस्कृतिक सम्मेलन का आयोजन। उप्सन सी यमुना गंगा और उनकी सहायक नदियों के वास्ट्रिक समय के विशलेशन के लिए मंच। केंद्री जल सकती मंतराले ने अधिकारीयों को निर्देश दिया किवे गंगा नदी के किनारे इस्थितु द्द्योगों में ताजे पानी के उप्योग का अध्यान करें और उप्चारित अप्सिष्ट जलके पुना उप्योग के लिए समग्र कालियोजना तयार करें। मंत्रा लेद्वारा, online dashboard के माध्यम से platform for real-time analysis of Yamuna, Ganga and their tributaries नामक निगरानी केंदर का सुभारम किया platform for real-time analysis of Yamuna, Ganga and their tributaries का ही short form है प्रयाग बढ़ते हैं तीसरे प्रशन की ओर तीसरे प्रशन है कि वीर्ता पदक पाने वाली पहली महिला वायू से ना अधिकारी कौन बनी? options है option A, DP का मिस्रा, option B, Dr. Puneet Arora, option C, Dr. Seema Rao, option D, Sheila S. Mathai इसका सही जवाब है option A, DP का मिस्रा Wing Commander दीपिका मिस्रा ने वीर्ता के लिए वायू सेवा पदक प्राप्त किया ऐसा सम्मान पाने वाली वह पाहली महिला वायू से ना अधिकारी बनी है Wing Commander दीपिका मिस्रा को अगस्त 2021 में उत्तरी मद्द्प्रदेस में आकस्मिक बाड़ की इस्थिती में मानवी सहयता की स्थिती में उनके प्रयासों से 47 लोगों की जान बचाई जा सकी बढ़ते हैं अपने अगले प्रशन की ओर प्रधानमंत्री द्वारा सिविल सिवाद दिवस के अफसर पर निमलिकित में से किस पुस्तक का उद्गाटन किया गया है उप्शन ए वाइस ओफ इंडिया मोदी और उनके परिवर्तनकारी मन की बात उप्शन भी पंडित दिन द्यालुपाध्याय जीवन दर्शन और समसामयिक्ता उप्शन सी भारत की नहीं सोच और उप्शन डी न्यू पाथवे एंड एस्पिरेशनल डिस्टिक्स अनलॉकिंग पोटेंशियल्स इसका सही जवाब है ओप्शन डी न्यू पाथवे एंड एस्पिरेशनल डिस्टिक्स अनलॉकिंग पोटेंशियल्स प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी ने सिविल सेवा दिवस के अपसर पर सिविल सेवकों को समधित करते वे परसंसा मुल्यांकन और भागिदारी या साजनिक भागिदारी की आविशक्ता पर भी जोड़ दिया आउजन के दौरान न्यू पाथवे एंड एस्पिरेशनल डिस्टिक्स अनलॉकिंग पोटेंशियल्स का विवोचन किया गया जिसमें एस्पिरेशनल डिस्टिक्स को बदलने के लिए सफल नव प्रवेस करने वाली कार्बन गहन वस्तों के उत्पादन के दौरान उत्सरजित कार्बन पर उचित मुल्य लगाएगा या गैर यूरोपी संग के देशों में स्वक्ष और द्योगिक उत्पादन को प्रोच साहित करेगा CBAM को चर्णों में पेस किया जाएगा जिसका पहला चर्ण अक्टूबर 2023 में शुरू होगा CBAM की इस्थाई विवस्था जनवरी 2026 से लागू होगे CBAM शुरू में स्टील, सिमेंट, अलुमिनियम, उरुवरक, बिजली और हैडोजन के आयात पर लागू होगा इस परकार MCQ से समंधित आज के इस वीडियो में हमने कुल 5 परशनों को देखा इसके साथ ही इस वीडियो को हम यह समाप्त करते हैं फिर मिलेंगे नए परशनों के साथ नमस्कार